दोस्तों, अगर आपको पैसों की ज़रूरत है तो आप ऑनलाइन ही yono sbi से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको मैक्सिमम 10 लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है। आज की इस वीडियो में हम yono sbi से लोन अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आप yono sbi application को ओपन करेंगे और यहाँ आप लॉगिन के आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप इंटर करेंगे एम पिन एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे। अगर आपने अभी तक yono sbi में registration नहीं किया है तो आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। लॉगिन करते ही आपके सामने एप्लीकेशन का कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। लोन अप्लाई करने के लिए आप सबसे ऊपर थ्री लाइन आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा सर्विस रिक्वेस्ट, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा लोन का, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने लोन सेक्शन का पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको कई सारे लोन के यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ से home loan, car loan, education loan, express credit loan और गोल्ड लोन के लिए आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। आज हम आपको इस वीडियो में Xpress credit loan kaise apply करें इसके बारे में आज हम आपको बताएंगे। तो हम यहाँ पे Xpress credit loan हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ नो मोर पे क्लिक करके आप यहाँ से लोन की यहाँ पे सारी एलिजिबिलिटी और फीचर्स और डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट भी देख सकते हैं, PAN card, Aadhaar card, three month salary slip और चेक ऑफ फ्रॉम एम्प्लॉय। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट। इंटरेस्ट रेट हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे मिनिमम यहाँ पे 11.65% का आपको यहाँ पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा और मैक्सिमम यहाँ पे 14.65%। ओवरड्राफ्ट में यहाँ पे मिनिमम 12.15% और मैक्सिमम 15.15%। तो यहाँ पे और भी आप इनके यहाँ पे डिटेल डॉक्यूमेंटेशन और फीचर्स भी देखना चाहें तो एलिजिबिलिटी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। एलिजिबिलिटी की बात करें तो customer should be permanent employed with minimum one years. तो यहाँ पे आप परमानेंट एम्प्लॉय हैं तभी आप यहाँ से Xpress credit loan apply कर सकते हैं। Central and state government, quasi government, central PSU, profit making state और एजुकेशन इंस्टीट्यूट नेशनल रिप्यूट। तो यहाँ पे आप अगर इन एम्प्लॉयमेंट में यहाँ पे आप परमानेंट एम्प्लॉय हैं इन सेक्टर में तो आप यहाँ से लोन अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के लिए आप नीचे आपको ऑप्शन दिख जाएगा अप्लाई नाउ, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अब आप यहाँ पे इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट डिटेल देंगे। तो यहाँ पे आप नेट मंथली इनकम, आपकी मंथली इनकम कितनी है आप यहाँ पे इंटर करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे अपनी मंथली इनकम इंटर कर देते हैं।
इसके बाद एम्प्लॉयमेंट टाइप में यहाँ पे कॉन्ट्रेक्चुअल और रेगुलर, अगर आप यहाँ रेगुलर एम्प्लॉयमेंट है तभी आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं Xpress credit loan, तो आप यहाँ इस पे बॉक्स पे टिक कर देंगे रेगुलर। और यहाँ पे आप time in current organisation regular employment है तो आप कितने सालों से हैं रेगुलर एम्प्लॉयमेंट, आप यहाँ पे ईयर इंटर करेंगे और यहाँ पे आप मंथ भी इंटर कर सकते हैं। ऑर्गेनाइजेशन टाइप में यहाँ पे आप सेलेक्ट ऑर्गेनाइजेशन टाइप आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑर्गेनाइजेशन टाइप में government organisation, public sector, defence establishment, education institute, corporate. तो यहाँ पे आप किस सेक्टर में यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन में आप यहाँ सर्विस करते हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करते ही अब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपने कोई भी जो भी ऑर्गेनाइजेशन आपने सेलेक्ट किया होगा तो यहाँ पे आप टाइप ऑफ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन तो आप यहाँ इस पर टिक कर देंगे। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है या स्टेट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है या क्वासी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अगर आपकी यहाँ पे कोई और भी पुराना लोन चल रहा है तो यहाँ से आप ईएमआई भी और इसमें ऐड कर सकते हैं। अब आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आप चेक ऑफ डिटेल देंगे तो आपको यहाँ पे दो परसेंट का कंसेक्शन मिल जाता है। अगर आप चेक ऑफ लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप यस करेंगे, अगर आप चेक ऑफ नहीं लेना चाहते तो यहाँ पे आप नो करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप एग्री हैं तो यहाँ पे आप यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। चेक ऑफ यहाँ पे कई ऑर्गेनाइजेशन और सेक्टर में यहाँ पे बैंक यहाँ पे साझेदारी होती है, जिससे कि आपको यहाँ पे दो परसेंट का यहाँ पे कंसेक्शन मिल जाता है। अगर आप चेक ऑफ लेते हैं तो यहाँ पे आप चेक ऑफ फॉर्म डाउनलोड करेंगे ईमेल और आप डाउनलोड के जरिए आप यहाँ चेक ऑफ फॉर्म आप इस पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपकी यहाँ पे फाइल डाउनलोड हो जाएगी चेक ऑफ की। यहाँ पे चेक ऑफ फॉर्म डाउनलोड करने के बाद कुछ इस टाइप का यहाँ पे आपका चेक ऑफ फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। फॉर्म में आप यहाँ पे अपनी डिटेल देंगे तो यहाँ पे आपको डिपार्टमेंटल, आप जिस सेक्टर में काम करते हैं डिपार्टमेंटल, आपको यहाँ पे सिग्नेचर ऑफिशियली आपने यहाँ पे सिग्नेचर और स्टाम्प आपको यहाँ पे करवाना है। तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल फिल कर देनी है। फिल करने के बाद आप यहाँ पे चेक ऑफ फॉर्म आगे अपलोड करेंगे। तो जैसा कि हम यहाँ पे चेक ऑफ नहीं लेंगे तो हम इसको यहाँ पे नो कर देंगे। अब आप नीचे आएंगे, आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपका बैंक में जो भी रेसिडेंट एड्रेस, परमानेंट एड्रेस होगा यहाँ पे शो हो जाएगा। अब आप यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। स्टेट सेलेक्ट करते ही आप यहाँ डिस्ट्रिक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करते ही अब आप यहाँ पे सब डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट करेंगे।
इसके बाद आप यहाँ पे I authorise State Bank of India CIBIL detail purpose loan application आप यहाँ बॉक्स पे टिक कर देंगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और रेसिडेंट एड्रेस सेम है, आप यहाँ बॉक्स पे टिक कर देंगे। अगर आपका रेसिडेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दूसरा है तो यहाँ पे आप बॉक्स पे अनटिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप अपनी correspondence address, communication address detail देंगे। तो यहाँ पे आप address line, address line two, address line three, pin code, state select करेंगे, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप अपनी यहाँ पे कम्युनिकेशन एड्रेस डिटेल दे देंगे। अगर आपका सेम है परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस, आप यहाँ बॉक्स पे टिक कर देंगे। अब आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अब आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप एडिशनल डिटेल देंगे। तो यहाँ पे आप एडिशनल डिटेल में आप यहाँ पे मदर नेम इंटर करेंगे और यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आप इस पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे graduation, high school, PG, other आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हाउस ओनरशिप, सेलेक्ट ओनरशिप, आप इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप रेंट पे रह रहे हैं तो यहाँ पे आप रेंटेड सेलेक्ट करेंगे। अगर आपके गार्जियन के नाम है हाउस तो यहाँ पे आप पेरेंटल सेलेक्ट करेंगे। अगर कंपनी प्रोवाइड है तो यहाँ पे आप कंपनी प्रोवाइड सेलेक्ट करेंगे। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद ग्रॉस मंथली इनकम, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे मंथली इनकम इंटर करेंगे। तो आपकी यहाँ पे जो नेट मंथली इनकम है उससे यहाँ पे ज़्यादा होनी चाहिए ग्रॉस मंथली इनकम, तो हम यहाँ पे इंटर कर देंगे। यहाँ पे रिलीजियस अपना सेलेक्ट करेंगे, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपना रिलीजियस बताएंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, आप यहाँ पे कैटेगरी में सेलेक्ट कैटेगरी, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपनी कैटेगरी बताएंगे, OBC, SC, general, other, आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। और नीचे आएंगे, आप यहाँ फिजिकल डिसेबिलिटी, आप इस पर क्लिक करेंगे। अगर कोई यहाँ पे फिजिकल डिसेबिलिटी है तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। अगर कोई भी डिसेबिलिटी नहीं तो यहाँ पे आप नो डिसेबिलिटी सेलेक्ट करेंगे। तो हमारी यहाँ पे कोई डिसेबिलिटी नहीं है, हम इस पर सेलेक्ट कर लेंगे। अब आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। अब आप यहाँ पे वर्क डिटेल देंगे, आप यहाँ पे अपना ऑफिस एड्रेस इंटर करेंगे, आपकी जगह पे सर्विस कर रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट है तो यहाँ पे आप उसका एड्रेस डिटेल देंगे। एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू में आप यहाँ पे डिटेल देंगे और यहाँ पे आप पिन कोड इंटर करेंगे, यहाँ पे आप स्टेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप ऑफिस का कॉन्टैक्ट नंबर देंगे। यहाँ पे रिमेनिंग सर्विस मंथ, आपकी सर्विस कितनी बची हुई है आप यहाँ पे मंथ इंटर करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे मंथ इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पे आपके जो भी डिपार्टमेंट के हेड होते हैं आप यहाँ पे उनका एड्रेस देंगे और यहाँ पे आप डेजिग्नेशन, आप यहाँ डीडीओ की डेजिग्नेशन बताएंगे, डेजिग्नेशन उनकी क्या है, पोजीशन क्या है, आप यहाँ पे एंटर करेंगे। अब आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
नेक्स्ट पे क्लिक करते ही अब आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप डिक्लेरेशन ऑन एसेट्स, आपके पास एसेट्स क्या हैं आप यहाँ पे बताएंगे। तो यहाँ पे सबसे ऊपर इमूवेबल में आप इस पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे इमूवेबल में आप ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके नाम हाउस है, फ्लैट है, शॉप है या प्लॉट है, नहीं तो यहाँ पे आप अदर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे मूवेबल में आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मूवेबल में आपके पास फोर व्हीलर है, टू व्हीलर आप सेलेक्ट करेंगे। ऐसे ही यहाँ पे अगर आपके पास लिक्विड एसेट है तो यहाँ पे बैंक डिपॉजिट इन्वेस्टमेंट आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको छोड़ सकते हैं। तो चलिए हम इसको छोड़ देंगे। अब आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही अब आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप डिक्लेरेशन ऑन लायबिलिटीज डिटेल देंगे। अगर आपका कोई लोन चल रहा है तो यहाँ पे आप लोन डिटेल देंगे। अदर लोन मॉर्गेज आउटस्टैंडिंग, तो यहाँ पे आपका लोन कितना बचा हुआ है, अगर कोई लोन पहले से चल रहा है तो यहाँ पे आप अमाउंट इंटर करेंगे। Other loan from bank financial, अगर आपने कहीं बैंक से या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लिया है तो यहाँ पे आप अमाउंट इंटर करेंगे। और यहाँ पे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव से अगर आपने लिया तो यहाँ पे इंटर करेंगे, नहीं तो आप इसको छोड़ सकते हैं। अब आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपके सामने लोन ऑफर आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको जितना भी लोन का ऑफर दिया गया है यहाँ पे आपको अमाउंट दिख जाएगा। तो जैसा कि मुझे यहाँ पे चार लाख अस्सी हज़ार रुपये का यहाँ पे ऑफर मिला है लोन का। तो यहाँ पे आप प्रोसेसिंग फ़ीस भी आपको देखने को मिल जाएगी तीन हज़ार छः सौ रुपये आपकी यहाँ पे जितनी भी प्रोसेसिंग फ़ीस होगी, प्लस आपको यहाँ पे interest rate plus service tax के साथ आपको यहाँ पे इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। तो अब आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही अब आप यहाँ पे लोन कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे आप यहाँ पे लोन कैलकुलेट भी कर सकते हैं, आपको कितने लोन की ज़रूरत है आप यहाँ से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे लोन ड्यूरेशन मंथ में यहाँ पे आप लोन कितने महीनों के लिए लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। नीचे आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको प्रोसेसिंग फ़ीस देखने को मिल जाएगी अठारह परसेंट प्लस सर्विस टैक्स। और यहाँ पे आपको इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाएगा यहाँ पे दस पॉइंट छः जीरो का यहाँ पे इंटरेस्ट रेट पर एनुअल। और यहाँ पे आपकी ईएमआई कितनी रहेगी राउंड ऑफ यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच हज़ार एक सौ निन्यानवे जैसे कि मेरी यहाँ पे ईएमआई रहेगी। अब आप नीचे यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। अब आप यहाँ पे स्कैन और अपलोड करेंगे डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट में आप यहाँ पे अपनी एक रिसेंट की फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो आप यहाँ पे कैमरे से भी क्लिक करके फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। आप यहाँ अपलोड पे क्लिक करके आप यहाँ अपनी गैलरी और फाइल से भी सिलेक्ट करके आप फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप सैलरी स्लिप अपलोड करेंगे। आप यहाँ पे अपनी रिसेंट की सैलरी स्लिप अपलोड करेंगे। तो यहाँ पे आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे तो वो डॉक्यूमेंट यहाँ पे तीन एम बी से साइज़ में ज़्यादा नहीं होना चाहिए। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद अब आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
नेक्स्ट पे क्लिक करते ही अब आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे ब्रांच। तो यहाँ पे आप अपनी होम ब्रांच भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप माई होम ब्रांच सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप बाई जीपीएस आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप जीपीएस के माध्यम से आप यहाँ पे ब्रांच, कोई भी यहाँ पे एसबीआई ब्रांच में आप यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप by area name branch code, तो यहाँ पे आप एरिया नेम से और ब्रांच कोड भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे अपनी होम ब्रांच जाएंगे। तो हम यहाँ पे माई होम ब्रांच हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही जो भी आपकी होम ब्रांच होगी यहाँ पे शो हो जाएगी। अब आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद कंग्रेचुलेसन, आपका यहाँ पे लोन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो जाएगा और यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिल जाता है। इस एप्लीकेशन को आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है या फिर लिख के रख लेना है। और यहाँ पे आपको लोन अमाउंट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको टेनओवर देखने को मिल जाएगा। अब आपको ब्रांच विजिट करना है, जो भी आपने ब्रांच सेलेक्ट किया है, आपने जो भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं वो सारे डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी लेके आपको ब्रांच विजिट करना है। ब्रांच जाके आपको कोई भी डॉक्यूमेंटेशन नहीं करना है, सिर्फ आपको हार्ड कॉपी देनी है, आपको ये एप्लीकेशन नंबर देना है। ब्रांच से आपका लोन अमाउंट सैंक्शन कर दिया जाएगा। तो ऐसे दोस्तों आप SBI से Xpress credit loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों लोन अप्लाई करने का काफ़ी लंबा प्रोसेस है। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो को लेकर कोई क्वेश्चन करना है आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।